वेल्कम टू हेल्दियो नाग से जुड़ी हुई एक और समोते हैं बार बार छींके आना नाग से पानी चलना अकसर देखा गया है कि घर में अगरबति लगती है यह किसी ने डियोडरेट लगाया है यह फिर आप बाहर निकलते हैं घर में ठीक रहते हैं बाहर जाते हैं तो एकदम से उसका मुख्य कारण अलर्जी है इसको अलर्जी क्राइनाइटर्स मोलते हैं उसके लिए हम दवाई बार बार लेते हैं और जब दवाई लेते हैं फिर ठीक हो जाता है और फिर से यह दोबारा हो जाता है उसके लिए मुख्य इलाज वह आपकी तरफ से होगा वह है प्रिवेंटिव केर आप मास्क यूज करें अच्छा बढ़िया मास्क कार्बन फिल्टर मास्क मार्केट मे और शड़क के आसपास जिनके गर है या जिनकी दुकाने है वहाँ पर काम करते हैं तो उनको मास्क सुबह से शाम तक पहना है जब तक वह बाहर है तीसरा आप अवाइड करें डियोडरंट यूज करना और आसपास जो भी आपके रहते हैं उनको अवेर करना कि मुझे से दूर रहें अक्सर हमने देखा है कि घर में कभी भी जुकाम होता है या हलका बुखार होता है छी के आती है नाक से पानी चलना बड़ों में या बच्चों में तो उसमें घरेलू इलाज होते हैं जैसे अधरकी चाए या देसी जो भी नुसके हैं वो यूज के जाते हैं अगर नहीं होता है तो आप डॉक्टर को करसल्ट करेंगे दूसरा आपको जो घर के नुसके हैं वो आप यूज कर सकते हैं लेकिन अगर फिर भी इंप्रूब्मेंट नहीं होता तो आपको तीन दिन या चार दिन से जादा वो उन नुसकों पर डिपेंड नहीं रहना है आ और हेल्थी जानकारे के लिए लाइक करो शेर करो सब्सक्राइब करो हेल्थी हो